कि आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप अपने काम में बिजी थे व्यस्त थे और अचानक कोई आकर अपने दुखड़े सुनाने लग गया आपको डिस्टरब करने लग गया और आपने सोचा अरे बचाओ काश मेरा फोन बच जाए कोई कॉल आ जाए और मैं बहाने से इससे पकारा पापाउं, इस विडियो में हम सीखेंगे कि अपने मोबाइल फोन पर फेक या नखली कॉल कैसे करते हैं नमस्ते, मेरा नाम एकता है, इस विडियो में मैं आपको कॉल असिस्टेंट आप पर एक फेक कॉल करना सिखाओंगी और इस वीडियो में मैंने एक Android phone का इस्तमाल किया है जो है Samsung Galaxy S3 चलिए एक fake call कर लेते हैं सबसे पहले Play Store पर क्लिक करके इसे खोल लेते हैं और अब Play Store में खोज लेते हैं fake call ये देखिए ये एक app है जिसका नाम है fake call and SMS इस पर क्लिक कर देते हैं और इसे इंस्टाल कर देते हैं और Accept के बटन पर क्लिक किया अब ये app डाउनलोड हो रही है और अब ये app इंस्टाल हो रही है ये app इंस्टाल हो गई अब हम Open के बटन पर क्लिक करके इसे खोल लेते हैं यहां देखें, उपर लिखा है call assistant, तो यह call assistant खुल गया, अब अगर आपको कोई call करनी है, तो आपके पास यहां पर दो options हैं, यह है quick call, यानि कि आप जल्दी से पटाफट किसी भी number से एक नकली call यहां पर schedule कर सकते हैं, तो इस पर click किया और accept के button पर click कर दिया, यह देखें, आप जाहें, तो यहां पर उपर private number डिस्पले कर सकते हैं, या फिर आप यहां पर select कर सकते हैं कि आपको किस से phone चाहिए, तो चलिए यहां पर लिख देती हूँ, mommy, और नीचे आप चुन सकते हैं कि आपको कितनी देर में यह call चाहिए, 15 second, 30, इत्यादी, तो हम 15 second select कर लेते हैं और done के button पर click कर देते हैं, अब यह जो button है Samsung S3, यह मेरा phone है, उसने अपने आप detect कर लिया है कि यह Samsung S3 है, लेकिन अगर आप चाहें तो यहां पर click करके आप choose कर सकते हैं कि आप कैसी screen display करना चाहते हैं, लेकिन मैं Samsung S3 ही रहने देती हूँ, और फिर save के button पर click कर देती हू अब यह देखिए, एक नई call schedule हो गई है, 15 second के अंदर अंदर यह phone बजना चाहिए, देखते हैं बजता है यह नहीं, यह देखिए, यह phone बज गया, इसको disconnect कर देती हूँ, और यह जो call है, यह मैंने अभी अभी fake call जो schedule करी थी, यह आ गई, चलिए वापस चलते हैं, तो यह ह यह तो इस call में बहुत सारे features डाल सकते हैं, additional options डाल सकते हैं, उसके लिए call पर click कीजिए, और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप कोई नाम लिख सकते हैं, या फिर आप अपने contacts पर click करके किसी contact को भी डाल सकते हैं, तो हम इसे फिलहाल छोड़ देते हैं, यहाँ पर कोई नाम डाल देती हूँ, जैसे की big boss, और फिर number डाल देती हूँ, कोई number चूज कर लेती हूँ, जैसे की 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, यहाँ पर मैंने ऐसे ही एक नकली सा number डाल दिया है, लेकिन अगर आप चाहें, तो आप असली number भी डाल सकते हैं, और फिर done के button पर click कर दिया, अब यहाँ पर आपके पास 6 अलग-अलग button है, चलिए देखते हैं, यहाँ पर आपके पास क्या options है, यहाँ पर इस button पर click किया, तो आप यहाँ पर अपनी ringtone चुन सकते हैं, फिलहाल ringtone silent है, पर आप चाहें तो यहाँ पर कोई choose कर सकते हैं, जैसे की मैंने यह jungle drums select कर ली, और ok के button पर click कर दिया, फिर है vibration, यह पहले से ही enabled है, लेकिन अगर आप इसे दुबारा click करेंगे, तो यह off हो जाएगा, मैं इसे click करके on ही रहने देते हूं, और तीसरे button में देखिए, आप date और time चूज कर सकते हैं, यानि कि आपको यह call कब चाहिए, यहाँ पर देखिए, इस पर click किया, 5 मिनिट, 15 मिनिट, 30 मिनिट, 45 मिनिट, तो हम यहाँ पर इसे schedule कर लेते हैं, मैं यहाँ पर choose कर लेती हूं, यह है आज की date, 23 जुलाए 2014, मैं इसको वैसे ही रहने देती हूं, set पर click कर देती हूं, और अब time चुन लेती हूं, यहाँ पर 7 बच के 35 मिनिट है, इसको मैं 7 बच के 36 मिनिट, select कर लेती हूं, और फिर इसे set कर लेती हूं, और फिर यह चौते बटन पर click किया तो, आपको कितनी देर के बाद यह call दुबारा चाहिए, 2 मिनिट, 5 मिनिट, 10 मिनिट, तो मैं 5 मिनिट कर देती हूं, और आपको कितनी बार, यानि कि 5-5 मिनिट के interval के है, यहाँ पर click किया तो, आप यहाँ पर चुन सकते हैं कि कौन सी file प्ले होगी जब यह fake call या नकली call आएगी, आप चाहें तो कोई music प्ले कर सकते हैं, या कोई audio file अपने phone card के memory में से आप upload कर सकते हैं, लेकिन मैं जो है, इसको रहने देती हूं, आपके पास यहाँ पर record option ह है, आप इस mic के button पर click करके, और कोई message record भी कर सकते हैं, लेकिन इसे मैं फिलहाल छोड़ दूँगी, वापस गए, आखरी option, यहाँ पर देखिए, talk time आपको कितना duration चाहिए, उसमें हम 15 second डाल देते हैं, और आखरी, यह देखिए, Samsung Galaxy S3, मेरा पहले से यह screen जो है, चुना हु हो गई है, 7 बच के 36 मिनिट के लिए, विलहाल 7 बच के 35 मिनिट है, तो देखते हैं, यह देखिए, यह call आ गए, इसको मैंने cut कर दिया, इस प्रकार आप future में या भविश्य में कोई भी call schedule कर सकते हैं, और किसी भी number को अपने phone की screen पर display करके, अजीब situations में से निकल सकते हैं, विडियो पसंद आया, तो यूट्यूब में लाइक का बटन जरूर दबाएए और शेयर कीजिए, आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके, नए विडियो की जानकारी लगातार प्राप कर सकते हैं, क्या कैसे देखते रहिए और सीखते रहिए, धन्यवाद झाल